अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने लगे हैं that is autogenic drainage. Autogenic drainage जो है ये कार्डियो पल्मोनरी फिज़िकल थेरेपी का एक टॉपिक है, ठीक है। आज हम इसको डिटेल के अंदर स्टडी कर लेते हैं। Autogenic drainage जो है ये Airway Clearance की एक टेक्निक है, ठीक है, और इसको हम मोस्टली जो है वो यूज़ करते हैं बेड रिडन पेशेंट्स के अंदर, ठीक है। बेड रिडन पेशेंट्स के अंदर क्या हो रहा होता है कि उनका म्यूकस अक्यूमुलेट हो रहा होता है और उनके लंग्स जो है वो कंप्रोमाइज्ड हो रहे होते हैं, जिसकी वजह से हमें उनको Airway Clearance techniques देनी पड़ती हैं, ठीक है। Autogenic drainage के अंदर पेशेंट क्या करता है, डिफरेंट लंग वॉल्यूम्स के ऊपर ब्रीथ करता है और उसके बाद जो म्यूकस है उसको फोर्सफुली बाहर निकाल देता है, एक्सपायर कर देता है, ठीक है। ये है autogenic drainage की डेफिनेशन। दोबारा बताती हूँ, Airway Clearance की टेक्निक है जिसमें पेशेंट डिफरेंट लंग वॉल्यूम्स पे ब्रीथ करता है और उसके बाद फोर्सफुली म्यूकस को बाहर निकाल देता है, ठीक है। उसके बाद आ जाती है हमारे पास autogenic drainage की three phases. Number one is unstick, number two phase is collect phase and number third one is evacuate phase. Okay, सबसे पहली जो फेज़ है autogenic drainage की वो है अनस्टिक। अनस्टिक फेज़ के अंदर क्या होता है, इसमें पेशेंट लो लंग वॉल्यूम्स के ऊपर ब्रीथ करता है, ठीक है, मीन्स हल्के हल्का सांस लेगा, हल्का हल्का ब्रीथ करेगा, ठीक है। और हल्के हल्का ब्रीथ करने से क्या होगा, पेशेंट का जो म्यूकस है वो डिस्टल एयरवे से मोबिलाइज होकर मिड एयरवेज के अंदर आ जाएगा अनस्टिक फेज़ के अंदर, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड फेज़ है वो है कोलेक्ट फेज़। कोलेक्ट फेज़ में क्या होता है, पेशेंट ब्रीथ करता है टाइडल वॉल्यूम के ऊपर। Tidal volume means total lung volume, और और ये होता क्या है, मैक्सिमम कैपेसिटी होती है लंग्स की, ठीक है। मींस हम कह सकते हैं कि कोलेक्ट फेज़ के अंदर पेशेंट डीप ब्रीदिंग करता है, ठीक है। और उसकी वजह से क्या होता है, म्यूकस जो है, पहले म्यूकस मोबिलाइज होकर डिस्टल एयरवे से मिड एयरवेज में आया था, अब कोलेक्ट फेज़ में जब पेशेंट डीप ब्रीदिंग करता है तो म्यूकस जो है वो मोबिलाइज होकर मिड एयरवे से चला जाता है सेंट्रल एयरवेज के अंदर, ठीक है। फिर जो लास्ट फेज़ है इवैक्यूएट फेज़, उसमें क्या होता है कि जो म्यूकस एक्यूमुलेट हुआ होता है सेंट्रल एयरवेज में वो बाहर निकाल देते हैं, फोर्सफुली एक्सपायर हो जाता है हफ के थ्रू, ठीक है। हफ करते हैं और जो म्यूकस है वो बाहर आ जाता है। हफ भी फोर्स्ड एक्सपायरेशन की एक टेक्निक है, ठीक है। Airway Clearance technique है हमारे पास एक ACBT जिसे हम कहते हैं, ठीक है, active cycle of breathing techniques. उसके अंदर मैंने आपको ये पढ़ाया है हफ और कफ के बारे में, ठीक है। अगर आपने वो लेक्चर नहीं सुना तो उसको भी आप सुन लें। और फिर हमारा जो म्यूकस है वो बाहर चला जाता है, ठीक है। और autogenic drainage के अंदर आपने याद रखना है कि कफ जो है वो डिस्करेज होती है, हम कफ नहीं कराते पेशेंट को, ओनली हफ कराते हैं, ठीक है।
दोबारा से मैं आपको तीनों फेजेस रिपीट कर देती हूँ। सबसे पहला फेज़ था अनस्टिक का, इसमें पेशेंट जो है वो हल्का हल्का सांस लेता है, लो लंग वॉल्यूम पे ब्रीथ करता है, ठीक है। उसके बाद हम जो म्यूकस है उसका मोबिलाइज होकर डिस्टल एयरवेज चला जाता है मिड एयरवेज के अंदर। नेक्स्ट फेज़ आती है कोलेक्ट फेज़। कोलेक्ट फेज़ में पेशेंट टाइडल वॉल्यूम पे ब्रीथ करता है, डीप ब्रीथिंग करता है, ठीक है। उसका म्यूकस जो है वो जो मिड एयरवेज में आया होता है वो चला जाता है सेंट्रल एयरवेज के अंदर, ठीक है। और इवैक्यूएट फेज़ में क्या होता है कि म्यूकस को हफ के थ्रू बाहर निकाल देते हैं और कफ जो है वो डिस्करेज्ड होती है in autogenic drainage, only huff is encouraged, okay. अब अगर हम इस autogenic drainage को समराइज़ करें तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि हमने पेशेंट से कहना है कि लाइक हमने पेशेंट को भी तो गाइड करना है ना उसकी लैंग्वेज में, तो हम उसे कहेंगे कि आपने लंबा लंबा सांस लेना है और सांस लेने के बाद दो मिनट तक आपने रुक जाना है, ठीक है, और फिर सांस को बाहर निकाल देना है और ये आपने तीन से चार बार करना है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं मॉडिफाइड autogenic drainage की। मॉडिफाइड autogenic drainage जो है ना ये autogenic drainage की तरह ही होती है, लेकिन autogenic drainage के अंदर तीन फेजेस थे, अनस्टिक, कोलेक्ट और इवैक्यूएट। लेकिन मॉडिफाइड autogenic drainage के अंदर दो फेजेस होते हैं, कोलेक्ट और इवैक्यूएट। इसके अंदर अनस्टिक का फेज़ नहीं होता, ठीक है। अनस्टिक का फेज़ क्यों नहीं होता? क्योंकि अनस्टिक का फेज़ जो है वो पेशेंट के लिए अनकंफर्टेबल होता है, ठीक है। उसमें पेशेंट जो है वो लो लंग वॉल्यूम से ब्रीथ करता है और वो पेशेंट के लिए अनकंफर्टेबल स्टेज होती है। इससे मॉडिफाइड autogenic drainage के अंदर हमने वो अनस्टिक की फेज़ निकाल दी है, ठीक है। अच्छा, M A D stand for modified autogenic drainage. Modified autogenic drainage में क्या होता है कि पेशेंट ब्रीथ करता है टाइडल वॉल्यूम के ऊपर, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि इसके अंदर अनस्टिक का फेज़ नहीं होगा, डायरेक्ट कोलेक्ट फेज से स्टार्ट होगा, तो पेशेंट ब्रीथ करेगा टाइडल वॉल्यूम पे। उसके बाद क्या होगा कि जब पेशेंट टाइडल वॉल्यूम पे ब्रीथ कर लेगा, then after inspiration of each breath उसने क्या करना है, थ्री सेकंड के लिए होल्ड करना है और फिर क्या करना है, हफ के थ्रू बाहर निकाल देना। जैसे मैंने आपको पहले बताया, पेशेंट से कहना है लंबे लंबे सांस ले, ठीक है, और उसके बाद उसको दो मिनट तक होल्ड करे या तीन सेकंड तक होल्ड करे जितना भी, उसके बाद उसको बाहर निकाल दे। उसके बाद मैंने आपको पहले बता दिया कि मॉडिफाइड autogenic drainage के अंदर अनस्टिक की फेज़ नहीं होती, ठीक है। इसको हम क्या करते हैं, autogenic drainage को, मॉडिफाइड autogenic drainage दोनों को हम सिटिंग पोजीशन में परफॉर्म कराते हैं, ठीक है, और इसको हम ट्वाइस अ डे परफॉर्म कराते हैं thirty to forty five minutes के लिए। और ये दोनों टेक्निक्स जो हैं ये Airway Clearance techniques हैं और इनको हम परफॉर्म कराते हैं बेड रिडन पेशेंट्स के अंदर। मैंने आपको पहले भी बताया बेड रिडन पेशेंट के अंदर क्यों कराते हैं, क्योंकि उनके अंदर म्यूकस अक्यूमुलेट हो रहा होता है, ठीक है, और वो उसको बाहर नहीं निकाल पा रहे होते, इसलिए हमने क्या बेड रिडन पेशेंट्स के अंदर क्या होता है, म्यूकस अक्यूमुलेट हो रहा होता है, ठीक है, और वो म्यूकस को बाहर नहीं निकाल पा रहे होते, जिसकी वजह से उनके जो लंग्स हैं वो कंप्रोमाइज़ हो रहे होते हैं, ठीक है। इसलिए हम different airway clearance techniques use करते हैं ताकि उनके म्यूकस को बाहर निकाल सकें, ठीक है। और autogenic drainage और मॉडिफाइड autogenic drainage भी उन्हीं टेक्निक्स में से एक टेक्निक है।
और इन टेक्निक्स के थ्रू हम पेशेंट का टाइडल वॉल्यूम भी मेंटेन रखते हैं, ठीक है। जिन पेशेंट्स की एब्डोमिनल सर्जरी हुई होती है उनको जो है कफ डिस्करेज की गई होती है, तो फिर हम उन पेशेंट्स में क्या करते हैं, हम उनके एब्डोमेन के ऊपर पिलो रखते हैं और फिर उन्हें कफ करवाते हैं, क्योंकि कफ से क्या होता है कि एब्डोमिनल प्रेशर इंक्रीज़ होता है। That was all about our today's lecture. Hope so you will like my video. If you like my video, don't forget to subscribe my channel and also press the bell notification button for further videos.